नमस्कार, मैं हूं अमित और आप देख रहे हो मेरा YouTube channel dreamcity tutor. तो DreamCT tutor में आपका स्वागत है। तो आज की जो टॉपिक है वो भी हमारा कुछ उसी तरह से है जो प्रीवियस वाला वीडियो था। मीन्स आपको मैं फिर से दिखा रहा हूँ डिफरेंट टेक्निक में कि किस तरह से हम लोग ये दिखा सकते हैं अपने डेमो रील में, अपने प्रोजेक्ट्स में एंड then अपने पोर्टफोलियो में। अगर आप कुछ है मोशन ग्राफिक ऐड करना चाहते हो तो वो मैं दिखाने वाले हूँ थोड़े से डिफरेंट टेक्निक में। तो आज हम लोग यही देखने वाले हैं कि किस तरह से अपने सॉफ्टवेयर के परसेंटेज को आप दिखा सकते हो कि जो मेरा नॉलेज सॉफ्टवेयर के ऊपर में वो मेरा 50% है या 80% है या 90% है। तो 100% तो पॉसिबल नहीं है कि किसी को भी आता हो कोई भी सॉफ्टवेयर, क्योंकि डे बाय डे हम लोग हमेशा कुछ ना कुछ न्यू सीखते रहते हैं, तो पॉसिबल नहीं है। तो चलिए देखते हैं कि किस तरह से हम लोग बना सकते हैं कि सॉफ्टवेयर का नॉलेज हमें कितने हैं, कितने परसेंटेज में हम लोग दिखा सकते हैं। तो चलिए सीधा चलते हैं अपने कंप्यूटर पे। तो फिर से हम लोग देखने वाले हैं कि सॉफ्टवेयर के परसेंटेज को आप किस तरह से दिखा सकते हो। तो सबसे फर्स्ट मैं एक बैकग्राउंड ले लेता हूँ। तो मैं गया यहाँ पे एंड then यहाँ पे मैंने एक सॉलिड कलर ले लिया है। तो कोई भी आप कलर ले सकते हो अपने अकॉर्डिंगली। तो मैं थोड़ा सा ले लेता हूँ यहाँ पे। तो चलो मैंने कुछ ऐसा कलर मैंने ले लिया यहाँ पे, जैसा भी आपको चाहिए होगा कलर आप रख लेना। And then most important thing is कि लॉक करो इसे। एंड then मैं आता हूँ अभी कुछ जैसे कि मैं चाहता हूँ यहाँ पे मैं क्लिक करो एंड then आप सेंटर से अगर कुछ बनाना चाहते हो तो बेटर है कि आप यहाँ पे इसको इनेबल कर लेना। Okay, title anchor safe margin and then zoom करो एंड then यहाँ पे चले जाओ, शिफ्ट कंट्रोल के थ्रू आप यहाँ से बना सकते हो शेप को कुछ ऐसा। तो अगर आपको चाहिए तो ऐसे भी ले सकते हो, अदरवाइज़ यहाँ पे आप चले जाओ अलाइनमेंट के ऊपर and then centre centre align आप यहाँ से ले लेना एंड then again इसे थोड़ा सा बड़ी साइज़ में आप ले लो। तो फर्स्ट काम तो आपको यही करना है कि आपने जो बना रखा है उसकी थिकनेस, I mean जो स्ट्रोक है, मैंने जो सर्कल बनाया है उसमें सिर्फ स्ट्रोक ही रखना है। तो मैं यहाँ पे रख लेता हूँ इसके 15। ओके, तो मैंने 15 पॉइंट्स के मैंने रख लिए हैं इसके थिकनेस को। एंड then मैं इसके ऊपर अप्लाई कर रहा हूँ यहाँ पे जाकर सिंपल वे में यहाँ पे मैं चला जाता हूँ एंड then इस स्ट्रोक के ऊपर मैं मैं ले लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं जाकर ले लेता हूँ ट्रिम पाथ। तो ट्रिम पाथ में आप जब जाओगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो, क्लिक करो एंड then यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा ऑफसेट वगैरह सभी कुछ है, आप यहाँ से ले सकते हो कुछ ऐसा। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि जब भी आप ले रहे हो तो ये जो एजेस है कंप्लीट फ्लैट है एंड then मुझे यहाँ पे चाहिए राउंडेड। ओके, तो आप एलिप्टिकल शेप में जाओ, स्ट्रोक में जाओ एंड then यहाँ पे आप जाकर आपको ले लेना है जो कैप आपको दिख रहा है ना, बट कैप, वो इम्पॉर्टेंट है। क्लिक करो एंड then rounded ले लेना। तो ये थोड़ी सी प्यारी सी दिखती है, अदरवाइज़ वो बहुत गंदे दिखते हैं। तो आपको एटलीस्ट ये वाले आपको पहले ले लेने हैं कुछ ऐसा। And then most important thing is कि आप कलर जो रख रहे हो ना, कलर को आप चाहो तो थोड़ा सा ब्लैक कलर ले लो एंड then opacity कम कर दो इसकी। तो मैं जनरली क्या करता हूँ, मैं थोड़ा सा डार्क कलर ही रखता हूँ एंड then इसकी ओपेसिटी को मैं थोड़ा सा कम कर देता हूँ कुछ ऐसा। फाइन। तो ये एक हो गया मेरा जो स्टाइल है वो मैंने ले लिया यहाँ पे। तो मैंने जो बॉटम वाला मैंने जो शेड बनाया उसको आप हंड्रेड परसेंट यहाँ पे रख लो, राइट। ये मेरा हंड्रेड परसेंट रहेंगे कुछ ऐसे। एंड then मैं क्या करूँगा, इसके ऊपर एक और मैं कंट्रोल टी करके कॉपी ले लेता हूँ, राइट। एंड then इस पर मैंने फिफ्टीन की जगह मैंने ले लिया यहाँ पे, आ, यहाँ पे मैं ले लेता हूँ इससे ट्वेंटी, कुछ ट्वेंटी ज़्यादा थिक बना लो। एंड then जो टॉप में जाएगा वो मेरा जाएगा यहाँ पे टेन, हाफ कर देता हूँ मैं। एंड then यहाँ पे मैं जाकर कंटेंट्स में जाता हूँ, ट्रिम में जाता हूँ, I mean elliptical में जाता हूँ, इसके स्ट्रोक में आप चले जाओ। एंड then यहाँ पे मैं ले लेता हूँ वाइट कलर, कुछ ऐसे वाइट कलर ले लो। ओपेसिटी भी मैं क्या करता हूँ हंड्रेड परसेंट ले लेता हूँ, तो ज़्यादा बेटर दिख रहे हैं अभी, ओके। एंड then मुझे क्या करना है, इस पर मुझे animation डालने हैं या अप्लाई करने हैं। तो जब आप देखोगे यहाँ पे आप जाओगे, यहाँ पे आप ट्रिम पाथ में जाओगे इसके एंड वाले पे, तो ये देख सकते हो आप कुछ इस तरह से आ रहे हैं यहाँ पे, राइट। तो आपको कुछ इस तरह से ले लेने हैं, राइट। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे स्टार्टिंग में मैं कर देता हूँ, यहाँ पे मैं रख लेता हूँ, थोड़ा सा आगे बढ़ा दो। एंड then यहाँ पे मैं कर देता हूँ फर्स्ट ज़ीरो, एंड then अपने स्टॉप वॉच को इनेबल कर लो एंड then थोड़े से दूर जाओ, okay, twenty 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 four seconds और ट्वेंटी फोर फ्रेम पे चले जाओ ऑलमोस्ट। एंड then यहाँ पे आप कर दो अगेन एटी परसेंट, राइट। सी, तो आपको क्या होएगा, कुछ इस तरह से आप परसेंटेज को ले सकते हो कि भाई मेरे को इतने परसेंट ही आते हैं, तो आप कुछ इस तरह से आप ले सकते हो यहाँ पे ऐसा, राइट। एंड then यहाँ पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे आ जाने के बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पे नंबर सिस्टम कर सकते हो। तो नंबर सिस्टम भी मैं यहाँ पे लेके आता हूँ, बट पहले मैं तो ये हो जाने के बाद आप चाहो तो यहाँ पे अपने सॉफ्टवेयर के नेम रख सकते हो। एंड then even तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे आ जाने के बाद मैं यहाँ पे सिंपल से आप चले जाओ टेक्स्ट पे एंड then यहाँ पे टेक्स्ट पे मैं कुछ ऐसे ड्रैग कर दो एंड then यहाँ पे लिख दो ज़ीरो वन, राइट। तो मैं ज़ीरो वन को मैं ले लेता हूँ as a text and then यहाँ पे आप अपने हिसाब से थोड़ा सा टेक्स्ट चेंज कर दो, ओके। तो जितना सिंपल आप टेक्स्ट रखोगे ज़्यादा बेटर उसी में आपको दिखाई देंगे। तो मैंने यहाँ पे ले रखा है कुछ ऐसा, ले लेता हूँ कुछ ऐसे टेक्स्ट मैंने रख, रख लिए हैं। एंड then आपको करना क्या है, टेक्स्ट को अगेन मैं इसके साथ बाइंड करना चाहता हूँ। जो मैं यहाँ पे animation है, जो मेरा यहाँ पे ट्रिम पाथ है, उसी के अकॉर्डिंग ये चेंज होने को है, तो मैं वैसा ही चाहता हूँ यहाँ पे भी। तो स्टार्टिंग में मुझे क्या चाहिए होगा, यहाँ पे मैं सिंपल सा चला जाता हूँ टेक्स्ट पे, टेक्स्ट पे आप अगेन क्लिक कर दो एंड then यहाँ सोर्स टेक्स्ट, यही मेन है हमारा जो यहाँ पे आपके मिल रहे हैं पिक वेब, तो इससे ले लेना। एंड then इसकी जो परसेंटेज है आप यहाँ पे चले जाओ एंड then जो इसका एंड पॉइंट है, आई I mean mean जो मेरा यहाँ पे ट्रिम पाथ जो एनिमेट कर रहा है, राइट, यहाँ पे जो एनिमेशन आपको दिख रहे होंगे ट्रिम पाथ के, उसको ऑल्ट एंड then click कर दो, राइट। अभी मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पे आप आ जाओ, थोड़ा सा मैं ऊपर कर लेता हूँ इसे। यहाँ पे मेरा जो ट्रिम पाथ है आप देख सकते हो ये एनिमेट कर रहा होगा। यस, यहाँ पे एंड वाले पे मैं इसके साथ मैं बाइंड कर देता हूँ। तो सिंपल आप यहाँ पे जाओ, इसे यहाँ पे एंड के साथ आप ले लो, राइट। तो जैसे ही आप देखोगे अभी आपका ये डेसिमल में भी आना स्टार्ट हो गया, लेकिन मुझे ऐसे नहीं चाहिए होंगे, ओके। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे सबसे फर्स्ट काम क्या करो कि आपका जो यहाँ पे मैंने जो ऑल्ट प्रेस करके मैंने आ, लिया था आपने एक्सप्रेशन को, इस एक्सप्रेशन को क्या करो आप यहाँ पे क्लिक करो एक्सप्रेशन के ऊपर में, अगेन से चले जाओ यहाँ पे जावा स्क्रिप्ट पैथ में एंड then यहाँ पे आपको कर लेना है राउंड वैल्यू, ओके। तो राउंड वैल्यू में क्या होएगा, जब भी यहाँ पे आकर आप देखोगे एनिमेशन तो आपको ये एनिमेशन राउंड वैल्यू में ही दिखेंगे, ओके। तो ये काम हो जाने के बाद अब अगर मान लो मैंने ये हो गया मेरे से, मैंने बना लिया यहाँ पे, अब मुझे इसको दो तीन कॉपीज़ करने हैं, तो कैसे करोगे, फर्स्ट क्लिक करो आप यहाँ पे, इसे भी मुझे बैकग्राउंड अभी चाहिए नहीं, आप चाहो तो बाद में बैकग्राउंड ले सकते हो, या फिर आप इन तीनों शेप्स को सिलेक्ट कर लो first and then right click करके मैंने क्या किया, इसे कन्वर्ट कर दिया यहाँ पे, आई मीन प्री कॉम्प में मैंने ऐड कर लिया, फाइन। यहाँ पे सिलेक्ट कर लो एंड then create कर लो। तो ये एज अ मेरा प्री कॉम्प हो गए हैं। आप चाहो तो इसको थोड़े छोटे कर दो, साइज़ में बड़े कर दो, कम्प्लीटली आपके ऊपर है। तो मैंने यहाँ पे ले लिया यहाँ पे कुछ ऐसा, फाइन। तो मेरा यहाँ पे फर्स्ट कुछ ऐसे हो गए हैं। आप सेफ मार्जिन हटा दो, काम खत्म हो गए। तो मेरा मान लो फर्स्ट मैंने यहाँ पे एक बना दिया, तो ये हो गया मेरा कॉम्प वन। अब मैं चाहता हूँ इस कॉम्प वन को मैं इस कॉम्प वन को मैं कॉपी करना चाहता हूँ, राइट। तो आपको कॉपी कभी भी यहाँ से मत करना, अब हमेशा याद रखना, अगर यहाँ से करोगे तो सभी में चेंजेस होंगे और वो मैं नहीं चाहता हूँ। तो यहाँ पे कंट्रोल डी कर लो two three times and then move करो, राइट। तो कॉम्प टू यहाँ पे मैं लेके आ गया, कॉम्प थ्री को भी मैं लेके आ गया, तो मेरे पास अभी कॉम्प टू थ्री यहाँ पे आ गए हैं, सी, ओके, कुछ ऐसे। एंड then तो यहाँ पे मैं लेके आ गया comp one two and then three, तो तीनों तो थ्री कॉम्प्स मेरे यहाँ पे आ चुके हैं कुछ ऐसे। तो कॉम्प को मैं थोड़ा अरेंज कर लेता हूँ जैसा भी मुझे चाहिए होगा, सेंटर अलाइन कर देता हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पे जब मैं एनिमेट करता हूँ इनको तो आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ ऐसे आ रहे हैं। लेकिन ऐसा नहीं होता कि सारे जो मैंने यहाँ पे परसेंटेज ले रखे हैं सॉफ्टवेयर के वो हमारा नाइन्टी नाइन्टी होगा, कहीं जा कम होगा, कभी ज़्यादा होएगा। तो मैं क्या करता हूँ, प्री कॉम्प को एक को सिलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पे नाइन्टी परसेंट को कर देता हूँ यहाँ पे seventy percent, okay, and then first वाले को मैं डिलीट कर देता हूँ। यहाँ से आप जाकर डिलीट कर दो। तो आप देख सकते हो कि ये जो हमारा होगा वो सेवेंटी परसेंट पे होगा। फिर से कॉम्प वन पे आप आ जाओ, देखो यहाँ पे animation, तो एक के animation आपको मिलेंगे यहाँ पे सेवेंटी, एक के नाइन्टी और एक के कर देता हूँ मैं कंप्लीट यहाँ पे जाकर बीच का इन बिटवीन एटी परसेंट। तो अगेन सेलेक्ट कर लो, डिलीट करो एंड then यहाँ पे जाके मैं ले लेता हूँ इसी के परसेंटेज को मैं एटी परसेंट तक। तो अब आप जाके देख सकते हो यहाँ पे कॉम्प वन में कि जब मैं यहाँ पे एनिमेट कर रहा हूँ तो यहाँ पे परसेंटेज जाकर किसी का सेवेंटी है, किसी का नाइन्टी है, किसी का एटी परसेंट है। ओके, अब मैं चाहता हूँ इसके ऊपर लोगो भी ऐड कर दूँ। मैं क्या करूँगा, यहाँ पे लोगो को मैं लेके आता हूँ, ए ई फर्स्ट लोगो को मैं यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप किया, ये मेरा ए ई के लोगो आ गए हैं। सेम थिंग एक और लोगो को मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं लेके आ जाता हूँ एंड then इस लोगो को मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, इसके अकॉर्डिंग फिट कर देता हूँ। तो मैं लोगोज़ वगैरह को थोड़ा पीछे ही रखो, सबके जितने भी कॉम्प है उसके पीछे आप रखो लोगोज़ को, तो ज़्यादा बेटर दिखेंगे। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, लोगो को मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं गया ट्रांसफॉर्म पे एंड then मैं इसके स्केल को थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ, इतना छोटा काफ़ी है, राइट। एंड then इसके बाद मैं इस लोगो को भी थोड़ा सा छोटे साइज़ में रख लेता हूँ। यहाँ पे ट्रांसफॉर्म स्केल थोड़े से छोटे साइज़ में ले लिया मैंने, okay. And then last one एक और मेरे पास लोगो है, तो ए ई हो गए हैं, फोटोशॉप हो गए हैं एंड then Illustrator वाले को भी मैं लेके आ जाता हूँ सबसे बॉटम में, राइट। एंड then इसे भी मैं क्या करता हूँ, सिंपल आपको ड्रैग एंड ड्रॉप यहाँ पे लेके चले जाओ जहाँ पे भी आपको चाहिए होंगे। एंड then इसकी भी साइज़ जो है, I mean scale, उसे थोड़े से आप एडजस्ट कर लो ऐसे, राइट। आप चाहो तो प्रॉपरली आप ले सकते हो अलाइनमेंट। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अगर मैं एनिमेट करूँ तो आप कुछ इस तरह से अपना बना सकते हो कि किस सॉफ्टवेयर में आपको कितने नॉलेज हैं। एंड then आप चाहो तो टेक्स्ट भी लिख लो यहाँ पे, अगर आपको चाहिए होंगे तो आप टेक्स्ट लिख लो। आप चाहो तो प्रीवियसली मैंने जो बताया था वाटर ड्रॉप या वेब काइंड ऑफ, तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हो, बहुत ही ईजी वे में कर सकते हो। तो बट मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ अगेन एक न्यू यहाँ पे लिख दो आप, सिंपल सा लिख दो सॉफ्टवेयर्स, राइट। तो जैसा भी चाहिए होगा आप उतना ले लो, ओके। सिंपल सा आप ले लेना सॉफ्टवेयर्स, राइट, ऐसा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे सॉफ्टवेयर्स के साइज़ बहुत बड़े हैं, तो I think hundred भी काफ़ी है। तो आप कुछ इस तरह से ले सकते हो, राइट। तो, तो सिंपल सा आप देख सकते हो कि आप कुछ इस तरह से बना सकते हो।
फाइन। तो बहुत इजी तरीके से आप कुछ इस तरह की चीज़ें बना सकते हो अपने पोर्टफोलियो के लिए, अपने डेमो रील्स के लिए, अपने असाइनमेंट्स के लिए, प्रोजेक्ट्स के लिए, बहुत ईजी वे में। तो ये था आज का हमारा टॉपिक।
आई होप कि आज की क्लास आपको अच्छी लगी हो। अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड then अपना प्यार इसी तरह से बरकरार रखें। तो मिलते हैं हम लोग After Effects के न्यू वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, टेक केयर।